नमस्कार नियूस पियार में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ प्रीती जहाँ बात करते हैं स्पोर्च जगत की प्रमुक पाज खबरों के बारे में लोगों के मन में यह सवाल था कि आखे टीम इंडिया का नया T20 कैप्टन कौन होगा BCCI के एक अधिकारी नहीं यह बताया है कि लंबे सर में से सिमित ओवरों में उपकप्तान रहे रोहित शर्मा को T20 World Cup के बाद भारत का अगला T20 कप्तान जो है बनाया जाएगा बढ़ते हैं अगली खबर की ओर UAE में पहली बार T20 मैच खेलेगा भारत रविशास्ट्री बोले चिंता ना करे IPL का नुभव हमारे काम आएगा भारत का पुराना रिकॉर्ड जो भी हो या उसके खिलारी ने UAE में T20 इंटरनेशनल नहीं खेला हो लेकिन मुखे कोच रविशास्ट्री को ये लगता है कि भारते खिलारी को IPL में वहां खेलने का अनुभव काम आएगा इसको लेकर उन्होंने कहा है कि IPL से भारते खिलारीओं को तैयारी में काफी जादा मदद मिली है खास करके उन खिलारीओं को जो की अपनी अपनी टीमों के लिए नियमित खेलते रहे हैं खिलारी पिछले दो महिने से IPL खेल रहे हैं और इसलिए मुझे नहीं लगता है कि उन्हें बहुत अधिक तैयारी की आवशक्ता है बढ़ते हैं अगली खबर की ओल इंजियन प्रिमेर लीग में 2022 में दो नई टीमें जुड़ने जारी हैं मतलब है कि IPL के 15 सीजन से कुल 10 टीमें टूनामेंट में होगी नई IPL टीमों के लिए टेंडर लेने की समय सीमा जो है आज समाप थोड़ी है लेकिन भारत्य क्रिकेट कंच्रोल बोर्ड नई टीमों की निलामी को कुछ दिनों के लिए आगे बढ़ाने का विचार कर रहा है पहले ये तैग किया गया था कि 25 अक्टूबर को नई टीमों की निलामी की जाएगी और विजयताओं की घोशना की जाएगी लेकिन BCCI सूतरों से जो जानकारी मिली है उसके अनुसार इस प्रक्रिया में कुछ दिनों की देड़ी हो सकती है बढ़ते हैं अगली खबर की ओर 2019 विश्व कप में पाकिस्तान के हारने पर रोने वाला फैन एक बार फिर से इंडिया वर्सस पाकिस्तान मैच के लिए तैयार कहा ये मैच जीतना जरूरी है जी हां इंग्लेंड में 2019 वर्ट कप के दौरान भारत के खिलाब पाकिस्तान के हारने के बाद अपने रियाक्शन को लेकर सुर्खियां बचोरने वाले पाकिस्तानी फैन मुमीन शाकीब एक बार फिर चर्चा में है इस बार उन्होंने मैच से पहले ही अपने फिलिंग को बताया है रविवार को होने वाले मैच से पहले मुमीन शाकीब ने शोशल मीडिया पर पोस्ट किये हैं और पोस्ट की जड़िये वीडियो में कहा है कि क्या आप तैयार हैं जजवात से भरपूर पाक भारत का मैच यह मैच पाकिस्तान के लिए जीतना बहुत जरूरी है बढ़ते हैं अगले खबर की ओर अफगाने स्टार रशिद खान ने इस T20 वर्ल्ड कप को बताया स्पीनेरों का विस्व कप जिहां रशिद को 2017 में 18 साल की उम्र में ही IPL फ्रेंचाइजी संराइजर्स हैदराबाद में अपने टीम में शामिल किया गया था और इसके बाद उन्होंने लगतार अच्छा प्रदर्शन किया है अफगानिस्तान के स्टार लेग स्पीनर रशिद खान का मानना है कि ICC T20 विश्व कप में स्पीनरों का ही दबदबार रहेगा और उन्होंने कहा है कि अगर उनकी टीम अच्छी बल्लेवाजी करती है तो किसी भी टीम को हडा सकती है तो इस पोर्च जगत में आज वस इतना ही बाकी के खबरों के लिए देखते रहे न्यूस पियार अगर आपने हमारे चैनल न्यूस पियार को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे जल्दी सब्सक्राइब कर हुआ हुआ है